हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं RanKplus the learning app और मैं हूं Chandan sir. My dear all student, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लिनिकल पैथोलॉजी के टॉपिक है और क्लिनिकल पैथोलॉजी के टॉपिक में जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं अभी हम लोग यूरिन का Chemical examination. यूरिन के Chemical examination में आज का जो टॉपिक हम लोग, इसके पहले जो रिसेंट टॉपिक हमने कंप्लीट किया है वो यूरोबिलिनोजन और bile पिगमेंट का टॉपिक हमने कंप्लीट किया है। bile पिगमेंट मतलब बिलीरुबिन इन यूरिन। आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो बाइल सॉल्ट के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। यूरोबिलिनोजन, bile पिगमेंट दोनों के बारे में समझा चुका था, आज bile salts के बारे में। पिछले क्लास में हालांकि मैंने जब यूरोबिलिनोजन और bile पिगमेंट वाला क्लास बता रहा था तो उसमें मैंने कहा था आपको कि बाइल सॉल्ट जो है एक जूस होता है जो कि हमारे इंटेस्टाइन में लिपिड कंटेंट यदि हम कोई खाते हैं, यदि हम लोग कोई भी लिपिड कंटेंट खाते हैं, लिपिड कंटेंट का मतलब है लॉट ऑफ, जैसे घी खाया, पूड़ी खाया, कचौड़ी खाया, समोसे खाया, कोई पनीर खाया, कोई भी मिल्क प्रोडक्ट खाया, यदि उसमें लिपिड प्रेजेंट था तो वो लिपिड जो है हमारे इंटेस्टाइन के अंदर इजिली जो है वो डाइजेस्ट नहीं होगा और उसको डाइजेस्ट करने के लिए हमारे इंटेस्टाइन में एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं जो लिपिड को डाइजेस्ट करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं लाइपेज। क्या बोलते हैं? लाइपेज। उसको बोला जाता है lipase enzyme, L I P A S E. But ये लाइपेज एंजाइम जो है, क्योंकि लिपिड क्या होते हैं, वाटर इनसॉल्युबल है। आप पानी लो एक गिलास और पानी में घी को डाल दो, तेल को डालो, तो क्या घी और पानी, घी और पानी मिक्स हो पाते हैं या तेल या पानी मिक्स हो पाते हैं? पानी जो अलग फ्लॉट करते रहेगा और घी अलग और पानी अलग, ये एक दूसरे में मिक्स नहीं होते। क्यों? क्योंकि ये जो है इनके सरफेस जो है वो वैक्सी है, इतना इजी ये मिक्सिबल नहीं होते। तो क्या इनको हमारे इंटेस्टाइन के थ्रू डाइजेशन कर पाना इजी होगा? वो भी इजी नहीं होगा। तो बोलोगे सर उसको डाइजेस्ट करने के लिए तो एंजाइम तो है ना, but this enzymes is also not to able the digest of this lipid. तो इसको डाइजेस्ट करने के लिए एक और एक्स्ट्रा जूस की जरूरत पड़ती है। उस जूस का फॉर्मेशन हमारे लीवर में होता है। कहां पर होता है? हमारे लीवर में होता है और उसी जूस को बोलते हैं bile salts. क्या बोला जाता है? Bile salts. जब भी आप कोई लिपिड कंटेंट खाएंगे, ऐसे तो पर डे बाइल जो सॉल्ट का फॉर्मेशन होगा, लेकिन जब आप, क्योंकि आपके मील में, आपके फूड में लिपिड कंटेंट रहता ही रहता है, खाते ही खाते हैं, लेकिन जिस दिन आप ह्यूज अमाउंट में लिपिड कंटेंट खाएंगे तो उस दिन ह्यूज अमाउंट में बाइल सॉल्ट की जरूरत पड़ेगी। तो जैसे ही आप लिपिड खाएंगे, डिटेक्ट होगा आपके स्टमक के इंटेस्टाइन में, ब्रेन को सिग्नल जाएगा, ब्रेन जो है लीवर को सिग्नल देगा कि आप जो है बाइल एसिड का, बाइल सॉल्ट का फॉर्मेशन कीजिए।
जैसे ही आपने खाना खाया, लीवर में जो है, ये है लीवर, इस लीवर में bile salts का फॉर्मेशन बढ़ गया। अब एक्चुअल में bile salts जो होते हैं वो चार प्रकार के एसिड होते हैं। Bile salts को हम लोग बाइल एसिड के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? बाइल एसिड्स के नाम से। और ये बाइल एसिड जो है चार प्रकार के एसिड को कंबाइन होकर के बाइल सॉल्ट बढ़ता है। चार प्रकार के एसिड मिलते हैं तब बाइल सॉल्ट बनता है, और वो चारों मिलकर लिपिड को पचाने में हेल्प करते हैं, डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं। जो कहाँ प्रोड्यूस होता है, सिंथेसाइज होता है लीवर में। यहाँ पे हमारे पेट में प्रेजेंट है लीवर, डाइजेस्टिव सिस्टम में, उसको भी पढ़ाऊंगा। अब आपने लिपिड खाया, लिपिड खाने के बाद सिग्नल गया इस लीवर को और इसने बाइल एसिड का फॉर्मेशन किया। कौन कौन से चार बाइल एसिड होते हैं, इनको जो है कंपटीशन एग्जाम में पूछता जाता है, इनको आप याद रखना। कौन कौन से होते हैं बाइल एसिड? चार प्रकार के। फर्स्ट वन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कोलिक। क्या बोलते हैं? कोलिक। सेकेंड वन होता है डीऑक्सीकोलिक, डीऑक्सीकोलिक। थर्ड वन होता है केनोडीऑक्सीकोलिक, केनोडीऑक्सीकोलिक। एंड फोर्थ वन होता है लिथोकोलिक, लिथोकोलिक। ये चारों जैसे ही आप लिपिड खाए, ये लिवर जो था ये चारों प्रकार के एसिड का फॉर्मेशन स्टार्ट करेगा। इन्हीं को बोलते हैं बाइल एसिड्स। कंपटीशन पूछ देगा, इनका नाम याद रखना है, cholic, deoxycholic, chenodeoxycholic and the lithocholic. अब क्या होगा, ये चारों डायरेक्ट नहीं जाएंगे इंटेस्टाइन में पचाने को, ये चारों के चारों जो एसिड्स का फॉर्मेशन हुआ है, बाइल एसिड का फॉर्मेशन हुआ है, this four bile acid will bind in the liver by glycine और टॉरिन। दो और सब्सटेंस प्रोडक्शन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं ग्लाइसिन या टॉरिन, ग्लाइसिन या टॉरिन। अब क्या करता है कि ये चारों को जो बाइल एसिड है या तो ग्लाइसिन के साथ या तो टॉरिन के साथ बाइंड करते हैं। जब ये बाइंड कर लेते हैं ग्लाइसिन या टॉरिन के साथ, तब जो है ये बाइल सॉल्ट बन जाते हैं। अब एक जूस तैयार हो गया। अब ये जूस जो है लिपिड को पचाने में एबल है। अब एक्चुअल में करता क्या है, अब यहां से फॉर्मेशन हो गया लीवर में, लीवर में फॉर्मेशन होने के बाद ये बाइल सॉल्ट जो है बाइल डक्ट के थ्रू आता है गॉल ब्लैडर में, और गॉल ब्लैडर से होते हुए बाइल डक्ट के थ्रू अगेन जो है ये देखो यहां से गॉल ब्लैडर से निकला और ये बाइल डक्ट कहां पर आ गया, ये वाला जो इतना मोटा वाला पार्ट आपको दिख रहा है ये जो है स्मॉल इंटेस्टाइन, इधर स्टमक हो गया, यहां से जो है इधर में ये है स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट, इसको हम लोग बोलते हैं ड्यूडेनम। ये जो मोटा वाला पार्ट आपको इतना दिख रहा है इसको क्या बोला जाता है, ड्यूडेनम बोला जाता है। ऊपर में स्टमक है।
इधर से आप फूड खाए होंगे, यहाँ आया होगा स्टमक में, स्टमक से फिर यहाँ आता है ड्यूडेनम में, फिर इधर जेजनम, जेजनम में पूरा, फिर इधर इलियम, इलियम के बाद फिर इधर लार्ज इंटेस्टाइन में आता है। तो अब ये कहां से बाइल एसिड, बाइल जूस कहां से गॉल ब्लैडर और बाइल डक्ट के थ्रू होते हुए कहां पर आ गया सर? ड्यूडेनम में आ गया, स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट में आ गया। अब आपने कोई भी फूड खाया होगा लिपिड वाला, ये स्टमक में आया होगा, स्टमक से आने के बाद ड्यूडेनम में आएगा। उस जो ही आएगा ये बाइल एसिड जो है इस फूड से, जो भी आपने फूड खाया होगा उस फूड से क्या है वो मिक्स हो जाएगा। मिक्स होने के बाद क्या करता है एक्चुअल में ये बाइल एसिड का काम, बाइल जूस का काम क्या है कि जो भी आप लिपिड कंटेंट खाए हैं उस फैट कंटेंट का सरफेस टेंशन डिक्रीज कर देता है। ये काम करता है डिटर्जेंट का। बाइल एसिड का वर्क क्या किस चीज का है? डिटर्जेंट का। किस चीज का काम है? डिटर्जेंट का। आप बोलोगे डिटर्जेंट मतलब पाउडर, जो सर्फ हम लोग कपड़े धोने के लिए जो यूज करते हैं उसका। एक्चुअल में डिटर्जेंट क्या है? एक इमल्सिफाइंग एजेंट है। वैसे ही बाइल जूस भी या बाइल सॉल्ट भी एक इमल्सिफाइंग एजेंट है। हमारा जब कपड़ा बहुत गंदा होता है, मैल होता है, तो उसमें हम लोग पहले डिटर्जेंट डालते हैं पानी में, फिर उसमें कपड़ा डालते हैं और उससे मैल निकल जाता है। क्यों? क्योंकि सर्फ जो है, डिटर्जेंट पाउडर जो है, जो कपड़े पे मैल लगा हुआ था उसके सरफेस टेंशन को डिक्रीज कर देता है, सरफेस पे लगा हुआ बल को घटा देता है, जिसके कारण मैल जो है इजीली निकल जाता है। सेम बाइल सॉल्ट भी जो है यही करता है फैट के साथ। फैट के सरफेस टेंशन एरिया को, सरफेस टेंशन को डिक्रीज कर देता है। It act as a detergent, it act as a emulsifying agent, it act as a emulsifying agent. Fat का इमल्सिफिकेशन करता है। किसका? फैट का। यानी फैट का सरफेस टेंशन डिक्रीज कर दिया। अब जैसे ही सरफेस टेंशन डिक्रीज किया, वैसे ही जो लाइपेज एंजाइम इंटेस्टाइन में था वो फैट के अंदर पेनिट्रेट कर गया और फैट को तोड़ दिया, फैट का डाइजेशन हो गया। यही प्रोसेस चलता है और यही काम है बाइल एसिड, बाइल सॉल्ट का। अब बोलेंगे तो बाइल सॉल्ट का यूरिन में एग्जामिनेशन का क्या महत्व है? अब जरा यहां से ध्यान देने की बात है, दो कंडीशन यहां पर आता है। एक आता है ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस, एक आता है ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस और दूसरा आता है कोलेस्थेसिस।
ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस का मतलब है, देखो यहां पर एक और ऑर्गन आपको दिख रहा होगा, ये बगल में इस तरीके से पत्ते के आकार का, इसको बोला जाता है पैंक्रियाज, और ये वाला जो पार्ट है ये है पैंक्रियाज का हेड। तो यदि सपोज that इन किसी कंडीशन में पेशेंट को पैंक्रियाज के हेड में कैंसर हो गया है, ये वाला जो पार्ट है इसमें कैंसर हो गया, तो ये पैंक्रियाज का हेड बढ़ते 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 बड़ा होते होते इतना बड़ा हो गया। तो इतना बड़ा हो गया तो क्या किया, ये जो था गॉल ब्लैडर को भी दबा दिया, बाइल डक्ट को भी दबा दिया और ड्यूडेनम के भी पार्ट को दबा दिया। जब दबा दिया तो इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में जो भी आप लिपिड खाएंगे तो यहाँ बाइल जूस का फॉर्मेशन होगा। ये बाइल जूस जो है इधर के थ्रू इधर आना कोशिश करेगा, लेकिन ये तो एक्चुअल में दबा हुआ है। इस कंडीशन में हो जाएगा ऑब्स्ट्रक्शन, ब्लॉकेज, जिस ब्लॉकेज के कारण बाइल सॉल्ट जो था वो ड्यूडेनम में नहीं आ पाएगा। तो नहीं आ पाएगा तो अब कहां जाएगा, अब जो है वापस ये यहीं से जो है वो ब्लड कैपिलरीज में के थ्रू जो है ब्लड सर्कुलेशन में चला जाएगा। इसको बोलते हैं रीगर्जिटेशन, क्योंकि फॉर्मेशन तो हुआ, प्रेशर तो बढ़ गया यहाँ, तो प्रेशर बढ़ गया तो अब डिफ्यूजन के थ्रू, कैपिलरी एक्शन के थ्रू ब्लड सर्कुलेशन में चला गया। अब वो ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू होते हुए, क्योंकि ब्लड तो किडनी पे जाना है, फिल्टर होगा, किडनी पे फिल्टर होके वो यूरिन में बाहर निकलेगा। यानी कि ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस के कंडीशन में आपको यूरिन में बाइल सॉल्ट का डिटेक्शन होगा। दूसरा आता है कोलेस्थेसिस। कोलेस्थेसिस का मतलब होता है formation of stone in the gall bladder या बाइल डक्ट। अब इन द सपोज that कि ये जो गॉल ब्लैडर है इसी में छोटे छोटे स्टोन का फॉर्मेशन हो गया, बहुत सारा मल्टीपल, या ये जो बाइल डक्ट है इनमें भी, जो बाइल कैनालिकुला है इनमें भी स्टोन का फॉर्मेशन हो गया, पत्थर, गॉल स्टोन जिसको बोलते हैं। तो क्या यहां से जो बाइल सॉल्ट का फॉर्मेशन होगा वो फिर अगेन यहां आएगा, ड्यूडेनम में नहीं पहुंच पाएगा। इस कंडीशन में फिर से रिगर्जिटेशन होगा, फिर से सर्कुलेशन में जाएगा और इस, इस कंडीशन में भी आपके यूरिन में जो है वो बाहर होगा। ये दोनों कंडीशन में जो है आपको बाइल सॉल्ट डिटेक्ट होगा कहां, आपके यूरिन में, और ये बेनिफिशियल होता है इन दोनों कंडीशन को डायग्नोस करने के लिए। होप से ये बात आपको समझ में आई होगी। अब बाइल सॉल्ट को यूरिन में डिटेक्ट करने के लिए जो टेस्ट यूज किया जाता है उस टेस्ट या उस मेथड का नाम है Hay's test. क्या बोलते हैं? Hay's test. Hay's test बहुत तीर नहीं है, इसका प्रिंसिपल बड़ा ही इजी है, आप समझ लेंगे। जो अभी मैं पूरा थ्योरी समझा रहा था वो लगभग प्रिंसिपल को ही समझा रहा था।
होता क्या है कि जो bile salt urine में जाएगा तो उसकी प्रॉपर्टीज क्या है bile salt के, कि bile salt जो है किसी भी मॉलिक्यूल्स का सरफेस टेंशन को डिक्रीज कर देता है। तो bile salt यदि यूरिन में भी गया है तो यूरिन के भी सरफेस टेंशन को डिक्रीज कर देता है। इसी सरफेस टेंशन के डिक्रीज करने की कैपेसिटी को इसके प्रिंसिपल के रूप में यूज किया जाता है कि अगर यूरिन में बाइल कोई हम लोग यूरिन sample लेते हैं, यदि उसमें bile salt प्रेजेंट होगा तो उस यूरिन sample का सरफेस टेंशन डिक्रीज हो जाएगा, जिसके कारण उसके ऊपर अगर हम लोग एक, एक सब्सटेंस यूज करते हैं सल्फर, सल्फर का पाउडर अगर हम लोग यूरिन sample के ऊपर डालें तो डालने के बाद क्योंकि सरफेस टेंशन है ही नहीं, सरफेस के ऊपर प्रेशर है ही नहीं, तो वो सर्फ, सल्फर जो है धीरे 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 नीचे बॉटम में सेटल डाउन हो जाता है। तो यदि सेटल डाउन हो जाता तो हम लोग समझ लेते हैं कि उसमें बाइल सॉल्ट प्रेजेंट था। यही इसका प्रिंसिपल। प्रोसीजर भी सेम है, वही चीज जो अभी आपको समझाया हूं। प्रोसीजर में क्या करेंगे, प्रोसीजर में सबसे फर्स्ट वन क्या करेंगे कि एक आप कॉनिकल फ्लास्क लीजिए या टेस्ट ट्यूब लीजिए, पुट फाइव एम एल या तीन एम एल भी ले सकते हो urine in conical flask और टेस्ट ट्यूब। कोई एक टेस्ट ट्यूब लीजिए या कॉनिकल फ्लास्क लीजिए, उसमें तीन से पांच एम एल जो है यूरिन sample डाल दीजिए। डालने के बाद आपको क्या करना है सर, दूसरा स्टेप, डालने के बाद आपको sprinkle sulphur powder on surface of urine, surface of urine and wait for two minutes. अब आपको दूसरा स्टेप क्या करना है, यूरिन ले लिया, यूरिन लेने के बाद इसके ऊपर जो है सल्फर का पाउडर कमर्शियल मार्केट में मिलता है, उसको लीजिए और स्प्रिंकल के, स्प्रिंकल मतलब भुरभुराना, बुरादा की तरह इसके ऊपर भुरभुरा दीजिए। दो मिनट का इंतजार कीजिए। दो मिनट के बाद जो है ये सल्फर पाउडर अगर इस यूरिन sample में बाइल सॉल्ट प्रेजेंट होगा तो इसका सरफेस का जो यहाँ प्रेशर है, टेंशन है, वो कम होगा। ये सल्फर पाउडर जो है यहाँ से यहाँ आपको सेटल डाउन हो जाएगा बॉटम में। यदि बॉटम में सेटल डाउन हो गया तो क्या इंडिकेट कर रहा है, यानी कि इसका जो सरफेस का टेंशन था ये डिक्रीज्ड था। डिक्रीज कब होगा, जब इसमें बाइल सॉल्ट प्रेजेंट होगा। अब यदि सल्फर पाउडर सेटल डाउन हो गया, if sulphur powder settled down, it indicate, it indicates positive result, positive result. यदि सल्फर पाउडर सेटल डाउन हो गया तो क्या इंडिकेट कर रहा है कि इसमें बाइल सॉल्ट प्रेजेंट है। पेशेंट को या तो गॉल स्टोन हुआ है या ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस हुआ है, ये आपको इंडिकेट कर रहा है। और यदि सेटल डाउन नहीं हो रहा है, if settled not, if settled down not occur, it indicate negative result. ये क्या इंडिकेट कर रहा है? निगेटिव रिजल्ट जो है वो इंडिकेट कर रहा है, मतलब बाइल सॉल्ट एब्सेंट। बस यही बाइल सॉल्ट की स्टोरी और कहानी। ये जो पीक में आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमने कुछ डाला था, यहाँ तो ये ऊपर में तो फॉर्म बन गया, झाग बन गया, जैसे सल्फर डालेंगे थोड़ा झाग बनेगा, कुछ देर बाद जो है देखिए यहाँ पर आपको सफेद कलर का सेटल्ड अमाउंट दिख रहा होगा, ये टेस्ट जो है वो पॉजिटिव है। और यदि नहीं सेटल्ड रहता तो ये टेस्ट जो था वो निगेटिव रहता। It is all about the bile salt. अब हमारा केमिकल एग्जामिनेशन लगभग फिनिश हो गया, एक ब्लड बच गया जो बेंजेडीन मेथड होता है उसको टेस्ट करने के लिए। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग उस ब्लड का भी डिटेक्शन करेंगे, then chemical examination of urine has been finished out. Alright, तो hope so enjoy you enjoyed this today lecture. मिलते हैं नए क्लास में नए टॉपिक के साथ। Thank you, thank you so much.